cherish os का एक लेटेस्ट अपडेट हमारे पोको के F4 डिवाइस के लिए आ चुका है, जिसे फ़िलहाल मैं करीब करीब दो दिनों से डाल रखा हूँ, बस थोड़ा सा डिले हो गया है। और इसके बारे में पूरा डिटेल मैं आपको दूंगा कि क्या आपको यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है और कुछ एक्स्ट्रा बग वगैरह नज़र आते हैं या नहीं। तो वीडियो पसंद आता है तो यार लाइक करेगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब दोनों चैनल को कर ले ताकि आपको कहीं पर मैं custom rom do notification मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो cherish os का अपडेट है वो है 12L यानी 12.1। एक अभी एंड्रॉयड 13 का भी अपडेट आ गया है cherish os का, जो कि टेस्ट करके मैं आपको वीडियो दे दूंगा। लेकिन अभी इसी के बात करते हैं जहाँ पे आपको वर्जन देखने को मिलता है जो कि 3.9.5 है। हमारे मेंटेनर का आपको नाम देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जुलाई 5 का आपको सिक्योरिटी पैच मिलता है। इमरसिटी का कर्नल यूज किया गया है और लिनक्स आपको इन्फोर्सिंग देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक कमी देखने को मिली है वो है डिजिटल वेलबींग, जो कि रिकॉर्ड एक्सेस नहीं कर पा रहा है, तो मे भी आने वाले टाइम में ठीक हो जाए, बट अभी स्टिल बग देखने को मिलता है। बाकी जेस्चर्स के वही सारे आपको यहाँ पे सेटिंग्स कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी हद तक सिमिलर है। और डेवलपर का सेटिंग आपका पहले से ऑन रहता है, तो आप चाहो तो यूज करो या फिर इग्नोर करो। यहाँ पे आपका जो फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट और ऐप्स लॉक अच्छे से वर्किंग रहेगा, इनमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला। साथ ही साथ यहाँ पे आपको स्क्रैम्बल लेआउट देखने को मिलता है और साथ ही साथ यहाँ पे क्विक अनलॉक का भी एक ऑप्शन दिखाई देता है। और यहाँ पे दो दो स्क्रैम्बल लेआउट के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जो कि भाई थोड़ा डिफरेंट लगा। और ये बाकी अदर रोम में भी मैंने नोटिस किया जो कि चेरिश का अपडेट था अलग डिवाइस के लिए। उसके बाद साउंड के प्रोफाइल में आपको ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है, वही पर ऐप साउंड कंट्रोल और बाकी अदर चीज़ें आपको मिल जाती है। और यहाँ पे आपको क्लियर स्पीकर भी देखने को मिलता है। अनदर जितना मैंने यूज किया उसके हिसाब से बैटरी मुझे सही लग रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको मिलता है ये प्रोफाइल, जो कि कितना पावर सप्लाई कर पाता है वो मैं आगे आपको जो दिखा दूंगा। बाकी यहाँ पे आपको टेम्परेचर वगैरह भी देखने को मिल जाएगा जो कि परफेक्ट है। वॉलपेपर स्टाइल में कुछ खास नया नहीं है, पिक्सल के आपको वॉलपेपर्स मिल जाते हैं। लाइव डिस्प्ले में आपको कलर का और पिक्चर का ऑप्शन मिलता है जो कि हमारा वर्किंग रहता है। ऑटो ब्राइटनेस भी हमारा वर्किंग है। और यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन और बाकी अदर ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ पे मैक्सिमम, मिनिमम और लोअर आप सेट कर सकते हो 120, 60 और 90 वगैरह। साथ साथ एक्सीडेंटल बैकअप और यहाँ पे tap to backup, wake on plug वगैरह देखने को मिलेगा। और डीसी डिमिंग भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको जो कटआउट देखने को मिल जाता है जो कि आप यूज करो, बट मैं यूज नहीं करता, मैं नॉर्मल ही यूज करता हूँ। अनदर यहाँ पे आपको इसके कस्टमाइजेशन मिलते हैं जो कि मैंने आपको आई थिंक पहले भी बता रखा है अपने टेक ऑफिस के चैनल पे जब रिव्यू किया था ओल्ड चेरिश का, तो, तो वही सारे कस्टमाइजेशन काफ़ी हद तक सिमिलर मिलेंगे। और बाकी यहाँ पे आपको 90Fps अनलॉक मिलता है गेमिंग के लिए, तो आपको एक अच्छा खासा गेमिंग एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। लेकिन परफॉर्मेंस रिजल्ट देख लेना कि कैसा रहता है। उसके बाद आपको यहाँ पे मिल जाता है जो कि क्विक सेटिंग है, जहाँ पे डेटा यूजेज वगैरह आपको देखने को मिलेगा और बाकी अदर ऑप्शंस वगैरह। स्टेटस बारे में आपको देखने को मिल जाता है, यही सारे वोल्टी का आइकन और बाकी अदर ऑप्शंस वगैरह। और कई सारे आपको यहाँ पे वोल्टी के आइकन्स देखने को मिलते हैं जो कि काफ़ी मज़ेदार है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो बहुत अच्छे खासे यहाँ पे आइकन आपको नज़र आ जाएंगे। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बैटरी आइकन, जिसमें कई सारे ऑप्शंस ऐड कर दिए गए हैं जो कि पहले नॉर्मल रहता था।
तो जो भी आपको यहाँ पे ऑप्शन पसंद आता है ना, वो आप यहाँ पे यूज कर पाओगे, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग आपके लिए होने वाला है, जो कि तो भाई मुझे रियली में पसंद आता है। बाकी यहाँ पे आइटम्स एंड हाइट का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। थीमिंग में ज़्यादा कुछ नहीं है, वही सब कुछ पहले जैसा ही आपको देखने को मिलता है। और सेटिंग के लेआउट को आप अपने अनुसार जैसा चाहो वैसा चेंज कर सकते हो, कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये भी चीज़ मुझे काफ़ी सही लगा है। तो यही आपको ऑप्शन देखने को मिलता है इस रोम की तरफ से। लेकिन अब बात करते हैं हम इसके परफॉर्मेंस रिजल्ट की कि क्या कुछ आपको नज़र आता है। तो डायरेक्ट हम स्विच करेंगे परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट के ऊपर। तो फर्स्ट टाइम मुझे गीकबेंच का स्कोर काफ़ी वीक लगा था, लेकिन यहाँ पर टू डेज यूज के बाद जब मैं दोबारा चेक करता हूँ तो हल्का सा इंप्रूवमेंट आया है, ज़्यादा इंप्रूवमेंट यहाँ पे देखने को हमें नहीं मिलता। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे ये है हमारा अनटूटू, जो कि ज़्यादा नहीं है, custom rom के हिसाब से काफ़ी कम है मी यूआई से कंपेयर करें तो। बाकी मैंने फिर से ट्राई किया तो थोड़ा सा इंप्रूव हुआ, लेकिन स्टिल काफ़ी डाउन देखने को मिलता है। सीपीयू टोटल मैंने 100 पे डाल के चेक किया है तो यहाँ पे हमें देखने को मिला जो कि 92 का नॉर्मल है, काफ़ी अच्छा लगा। मैक्स एवरेज मिनिमम भी देख सकते हो। और प्रोफाइल यूज करने के बाद जो रिजल्ट यहाँ पे आ जाता है वो भी उतना ही है, कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं आता। लेकिन हाँ, यहाँ पे मैक्स एवरेज और मिनिमम थोड़ा सा बेटर जरूर हो चुका है, जबकि यहाँ पे टोटल जो है 91 का ही रिजल्ट आपको जो देखने को मिलता है। स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप की बात करें तो 62 पे मैंने लेफ्ट किया था और जब मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो यह आ जाता है हमारा 56। तो यहाँ पे आपको करीब करीब जो 6% के आसपास का बैटरी ड्रॉप देखने को मिल जाता है, जो कि थोड़ा मुझे ज़्यादा यहाँ पे लगा है। इसके बाद यहाँ पे बग तो मैंने आपको बताया दिया डिजिटल वेलबींग का क्या देखने को मिल जाता है। बाकी अगर एल वन सपोर्ट की बात करें और बाकी यहाँ पे डिवाइस सर्टिफिकेशन की, तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे फिक्स मिलता है। जैसे कि आप बैंकिंग ऐप यहाँ पे यूज कर पाओगे, एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाएगा, गूगल का फोटो स्टोरेज आपको देखने को मिलता है अनलिमिटेड वाला, और बाय डिफॉल्ट यहाँ पे आपको है जो गूगल का ही कैमरा देखने को मिलता है, यानी gcam देखने को मिल जाता है। बाकी आप अलग से चाहो तो डाल सकते हो, इसमें कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं आएगा। डिफ़ॉल्ट अगर लॉन्चर की बात करें ना तो यहाँ पे पिक्सल का ही लॉन्चर दिया गया है। ऐप्स ओपनिंग और क्लोजिंग की बात करें तो ये भी काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है। और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भाई यहाँ पे क्या फोर्स डार्क मोड का ऑप्शन है, यानी पिंच ब्लैक वगैरह का, तो हाँ फोर्स डार्क मोड का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है, जो कि सही है। और यहाँ पे आपको गूगल का डायलर मिलता है, यानी आपका कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे नहीं होने वाला। यहाँ पे आते हैं अपने क्यूएस के ऊपर तो कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको डीसी डिमिंग देखने को मिल जाता है, रीडिंग मोड वगैरह देखने को मिल जाता है, और बाकी कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जो कि आप अपने ज़रूरत के हिसाब से बाहर निकाल के ला सकते हो और उसे है जो यूज कर सकते हो। बाकी वॉल्यूम बार की बात करें तो वही सिमिलर देखने को मिलता है, जिसमें थोड़ा सा यूआई में चेंज आपको दिखाई देगा, जो कि सेटिंग का आइकन दिखाई देता है और एनिमेट भी करता है। लेकिन रही बात इसे इंस्टॉल कैसे करना है, तो वही सेम मेथड होने वाला है। टी डब्ल्यू से आप इसे फ्लैश कर सकते हो और उसके बाद आपका जो बूट कर जाएगा, आपको एक इंस्टॉलेशन गाइड का वीडियो मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जिसे आप फॉलो करके इसे आप अपने फ़ोन के अंदर ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, या फिर cherish os जो एंड्रॉयड 13 का आया है उसका भी वेट कर सकते हो रिव्यू का। लेकिन हाँ, किस चैनल पे मैं दूंगा, इस मेन सेकंड पे या फिर मेन पे, ये पता नहीं है, तो दोनों को सब्सक्राइब रखना ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो बस आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस टाटा बाय बाय।